नमस्कार, मैं Anand Kumar Gurukul Anand Academy के ऑनलाइन परिवार में आप सबका स्वागत करता हूँ। प्यारे दोस्त, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे और आप सब लोग अच्छा कर रहे होंगे। प्यारे साथियों, जैसा कि आप सबको पता है कि इस समय एक मुहिम बहुत तेज़ी से चल रही है UP police radio head operator में, डिप्लोमा वर्सेस बीटेक की, जिसमें कभी डिप्लोमा हावी रहा है, कभी बीटेक हावी रहा है। इसी क्रम से लगातार चीज़ें चलती जा रही हैं। कभी हम लोग कोर्ट केस के लिए, कभी वो गए, और हम लोगों का जो रियल वास्तविक है चीज़ें, आप लोग भी जानते हैं ये बात कि कोई भी विज्ञापन जो होता है, मैं हमेशा दो ही बातें कहता हूँ। कई सारे लोगों को इस बात की शिकायत भी रहती है। मैं बात करता हूँ नियमावली की, मैं बात करता हूँ विज्ञापन की। कोई भी भर्ती नियमावली और विज्ञापन के बिना पूरी नहीं हो सकती है। इस भर्ती को लेकर भी मेरा यही मानना है कि यह भर्ती पहली बार ओपन तरीके से हो रही है। भर्ती बोर्ड इसके लिए पूरी तरीके से स्वतंत्र था, किसी को भी नियुक्त कर सकता था, शैक्षिक योग्यता कुछ भी निर्धारित कर सकता था। तो उसी के बारे में लोग बात करने वाले हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करें दोस्तों तक। और आगे की क्या रणनीति है, आज मैं उन चीज़ों में बात करने वाला हूँ। रिजल्ट कैसे हमारा जल्दी आ सकता है उस पर भी बात करेंगे, और आगे की क्या हमारी लड़ाई होने वाली है, क्या भूमिका होने वाली है, उन सब पे आज मैं आपसे विस्तारपूर्वक चर्चा करने वाला हूँ। तो ये पहली बार वैकेंसी आई थी, उत्तर प्रदेश सरकार और पुलिस भर्ती बोर्ड के पास पूरे पावर थे इस बात के लिए कि अगर वही लोग चाहते केवल डिप्लोमा एलिजिबल हो तो केवल डिप्लोमा एलिजिबल होता, वह चाहते केवल बीटेक एलिजिबल हो तो केवल बीटेक एलिजिबल होता, अगर दोनों को एलिजिबल करना होता तो दोनों के लिए लिखते। हालांकि उन्होंने जो विज्ञापन और नियमावली है उसमें केवल और केवल डिप्लोमा के लिए ही लिखा हुआ है। समकक्ष का अर्थ कहीं भी समकक्षता में बीटेक एलिजिबल नहीं हुआ है। जिन लोगों को भ्रम है मैं उनको बता दूं, ओ लेवल और बीटेक में कोई समकक्षता नहीं है, लेकिन वहाँ पे जो समकक्षता का निर्धारण किया गया है वो इस प्रकार किया गया है कि ओ लेवल जो है एक ऐसा वो है कोर्स जिसमें दो एक साल तक कोर्स पढ़ा जाता है। ऐसे ही उन्होंने ये कहा कि ऐसा कोई भी मतलब कोर्स जिसमें एक साल या दो सेमेस्टर, कई जगह सेमेस्टर परीक्षा होती है, दो सेमेस्टर यदि कंप्यूटर रहता है तो वो ओ लेवल के समकक्ष है। ठीक है, अब उसी बात की दुहाई लोग इसमें दे रहे हैं। इसमें इस बात को लेकर काफ़ी बड़ी बहस हुई है और ट्रिपल बेंच में, डबल बेंच फिर ट्रिपल बेंच में सात दिन तक एक बहस चली, जिसमें चार दिन जो बीटेक वालों के सीनियर एडवोकेट हैं जीके सिंह जी, उनकी तरफ से चार दिन बहस करी गई और उसमें ऐसा नहीं है कि पॉइंट वाइज एक एक पॉइंट पे डिटेल में बहस करी गई। उनमें ये देखा गया कितने कोर्स ऐसे हैं जो डिप्लोमा वाले पढ़ते हैं, बीटेक वाले नहीं पढ़ते हैं, कितने चैप्टर ऐसे हैं, कुछ कोर्स तो मैच हो रहे हैं लेकिन उन कोर्सेज में कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो डिप्लोमा वाले पढ़ते हैं, बीटेक वाले नहीं पढ़ते हैं। तो बीटेक ना तो उसके समकक्ष आती है और ना ही उससे उच्च आती है। ये बात कई दिन की बहस के बाद क्लियर हुई थी और लगातार इस पर जो है अभी भी वो जजमेंट जो है सुप्रीम कोर्ट भी गया था, वहाँ से भी माना गया। तो उन्होंने ये कहा है इसके तौर पे कि ना तो डिप्लोमा की उच्च डिग्री बीटेक है और ना ही उसके समकक्ष है, दोनों ही अलग-अलग डिग्री है। एक जो है वो फील्ड की डिग्री है और एक जो है ऑफिस वर्क की डिग्री है। डिप्लोमा जो है वो फील्ड वर्क होता है आपका जो है, जिसे जो है वर्क प्लेस पे जाके काम करने के लिए उसे डिजाइन किया गया, उस तरीके के कोर्स में दिए गए हैं। और जो हमारा बीटेक है वो ऑफिस वर्क के लिए, ऑफिशियल वर्क के लिए उसे डिजाइन किया गया है, उसके हिसाब से उसमें चीज़ें कराई जाती हैं। ठीक है, तो अब मैं इसी पे बात करते हुए आप सबको बताया है कि हम लोगों के दो कोर्ट केस चल रहे हैं, एक में हम लोग थर्ड पार्टी के तहत इम्प्लीड हुए हैं और एक हमारा जो प्रॉपर वे में चल रहा है, जिसपे 27 मई को सुनवाई होनी थी। हम लोग उसके लिए प्रयागराज गए हुए थे और मेंशन भी कराया था केस, हम लोग तैयार थे सुनवाई के लिए, हमारे वकील साहब भी पहुंच गए थे। लेकिन हुआ क्या, एक सप्लीमेंट्री केस था, उसमें करीब 12 से 13 केस थे एडिशन अंदर। उसके बाद में जो मेंशन केस में सिर्फ पहला केस उठाया गया और उस केस में भी कम वो लगभग ढाई घंटे का बहस बहस चली और वो फाइनल नहीं हुआ अभी भी, कल जो है वो तभी फाइनल नहीं हुआ था। तो वो केस जो है उसकी वजह से एक भी मेंशन केस और नहीं लिए गए और जब नहीं लिए गए तो अपनी भी सुनवाई नहीं हो पाई। इसका दुख मुझे भी है, आप सबको है, मैं समझ रहा हूँ, लेकिन चीज़ें पॉजिटिव वे में चल रही हैं। दूसरी बात, मैं कुछ चीज़ें और स्पष्ट कर दूँ, आप लोगों को अंधेरे में रखना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। जैसा कि आप सबको पता है कि आपके जो दूसरे साथी हैं दूसरी पार्टी, मैं विरोधी नहीं कहूँगा, वो लोग विरोधी कहते हैं, दुश्मन कहते हैं, मैं नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा आपके जो दूसरी पार्टी है वो सुप्रीम कोर्ट का रुख कर रहे हैं। ये बात उन लोगों ने खुद अपने वीडियो में बताई है और मेरे भी सोर्सेज से मुझे पता चला है कि हाँ, वो लोग सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं। दरअसल में मैंने बताया था शुरुआत में, ये लड़ाई दो ऐसे यूनिटी कम्युनिटी के बीच में है। एक तरफ सीमित संसाधन है, हम लोग सीमित संसाधन में इस लड़ाई को यहाँ तक लेके आए। एक एक पैसा आपका बड़ी मेहनत का था, आप लोगों के सहयोग से ये चीज़ें यहाँ तक पहुँची और बड़ी मुश्किल से हम लोग सर्वाइव कर पा रहे हैं। इसमें कैसे जाना, कैसे आना और कैसे चीज़ों को एडजस्ट करते हैं वो हम जानते हैं और आप सब भी भली बातें जानते हैं। दूसरी पार्टी पैसे की कोई कमी नहीं है, वो अगर ज़रूरत पड़ेगी तो एक एक व्यक्ति एक एक लाख, दो दो लाख रुपए भी लगाएंगे। वो ऐसे बैकग्राउंड से आते हैं, उनका बैकग्राउंड बड़ा अच्छा है, ज़बरदस्त, इसमें कहने वाली कोई दो राय नहीं। हम लोगों का बैकग्राउंड जो है वो बहुत लो बैकग्राउंड है।
तो वो लोग जो है आपने देखा भी होगा, वीडियोस दिखा रहे थे, एक बच्चे ने भेजा था मेरे पास, तो वो गौरव जी हैं कोई उनके, वो गए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में, उधर कॉफ़ी शेयर कर रहे हैं। वो कैसे उनके मतलब हो सकता है उन लोगों ने निजी पैसा हो उनका, या हो सकता है उनका चंदे का पैसा, उस पर हम लोगों को बहस नहीं करनी, उनको दिया गया वो उनका पैसा है, उनके पास के अधिकार है, सर्व अधिकार सुरक्षित है, कैसे खर्च करते हैं वो, उसे चाहे होटल में खर्च करें, चाहे वो छः हज़ार की प्लेट मंगाए खर्च करें, या किसी वकील को देके उसे अच्छे से खर्च करें। एक वकील के जगह दो वकील खड़ा करें, दो की जगह चार खड़े कर सकते हैं। जब पैसा उनके पास कमी नहीं है तो वो लोग कुछ भी कर सकते हैं। मुझे बुरा ये लगता है कि सार्वजनिक मंच पर ऐसी धमकियां दी जाती हैं कि हम इस भर्ती को रद्द करा देंगे, या तो बीटेक एलिजिबल होगा या भर्ती कैंसिल करा देंगे। मैं इसे पूरा नहीं होने दूंगा या इसे फंसा दूंगा। बड़ा आश्चर्य होता है मुझे और बड़ा तकलीफ भी होती है। हम लोगों के लिए इस वैकेंसी के क्या मायने हैं वो आप किसी डिप्लोमा वाले भाई से पूछिएगा। हम लोग शुरुआत से नियमावली विज्ञापन दोनों चीज़ें हमारे पक्ष में थी और हम लोग उसी के आधार पर बात कर रहे थे। आज तक मैंने नियमावली और विज्ञापन से इतर कोई बात नहीं करी और मैंने आप लोगों से भी कहा है कि अगर नियमावली या विज्ञापन में कहीं एक जगह भी बीटेक का जिक्र मिलता है, मैं ये सारी मुहिम छोड़ दूंगा। और मैं ही नहीं, प्रत्येक डिप्लोमा वाला भाई इस बात का समर्थन करेगा। कहीं भी लिखा होना चाहिए नियमावली और विज्ञापन में कि हाँ बीटेक अहर्य है या चार वर्षीय डिग्री अहर्य है। अगर नहीं लिखा गया है तो आप लोग भी समझदार हैं, आपको समझना चाहिए। टाइम आपका ख़राब हो रहा है, मेरा भी ख़राब हो रहा है, लेकिन फाइनली जो परिणाम आएगा वो हमारे हक में आएगा। अब आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, हम लोगों के पास इतनी सामर्थ्य नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट आ सके। जो भी होगा माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा हमें उस पर पूरा भरोसा है, जो भी वो लोग करेंगे हम उस पर पूरा भरोसा करते हैं और हम आगे लड़ाई को हम नहीं बढ़ा सकते। मेरे पास ना ही इतना आर्थिक सपोर्ट है, ना ही इतना लोगों का सपोर्ट है। मेरे पास सीधा सा रास्ता बता दूँ आपको, यहाँ से आगे जाने का कोई रास्ता नहीं है, सारे रास्ते बंद हैं। जो भी फैसला आएगा सुप्रीम उच्च न्यायालय का वो हमें मंजूर होगा, हमारे प्रत्येक डिप्लोमा वाले भाई को मंजूर होगा। उम्मीद करता हूँ आप लोग भी उस पर एडिक्ट रहें। आप कई आपके जो टीम के मेंबर हैं उनसे बात हुई, वो इस बात से एडिक्ट थे पहले तो कि हमें उच्च न्यायालय का फैसला मंजूर होगा, लेकिन अब सर्वोच्च न्यायालय पहुंच गए हैं, उच्चतम न्यायालय पहुंच गए, तो वो उसके लिए स्वतंत्र हैं और उनके पास फाइनेंशियल स्थिति ठीक है, मैंने पहले भी कहा था और फिर से, तो वो कुछ भी कर सकते हैं। मेरे साथ मेरी टीम है, लेकिन फाइनेंशियल सपोर्ट उतना अच्छा नहीं हो पाया हम लोगों के लिए, इसलिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ जो है हम लोग नहीं सोच रहे हैं, उधर रुख करने की बात नहीं कर रहे हैं। अभी जो चल रहा है हम लोग इसी पे बात करेंगे और इसी चीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं। उसके अलावा जो हम लोगों ने प्लान किया हुआ है कि किस प्रकार हम लोग अन्य छोटे-छोटे काम कर सकते हैं, जैसे कि रजिस्ट्री का प्रोसेस जो चल रहा है, हम लोग इस पर काम करना चाह रहे हैं। आप सबसे मैं बात कर रहा हूँ, असिस्टेंट ऑपरेटर वाले भाई भी मेरे साथ आए, हेड ऑपरेटर वाले भाई हैं और कर्मशाला कर्मचारी भी। मैंने आप सबसे कहा था कि आप सब लोग जुड़िए और कम से कम एक मुहिम चला रहे हैं हम जिसमें दस हज़ार रजिस्ट्री भर्ती बोर्ड को पहुंचानी है। और उसके बाद मैंने कल आपसे कहा था कि हम लोग फिजिकल प्रोटेस्ट भी शुरू करेंगे। कब शुरू करेंगे हम उसका इंतज़ार कर रहे हैं। हमें रिजल्ट चाहिए किसी भी कीमत पे, हमें रिजल्ट चाहिए किसी भी कीमत पे। और प्रयास मैं ये कर रहा हूँ, मेरी मांग है ये भर्ती बोर्ड से और सब लोगों से, उत्तर प्रदेश सरकार से, और माननीय, मुझे पूरा यकीन है कि माननीय मुख्यमंत्री जी हम लोगों को निराश नहीं करेंगे। हम लोग ये चाह रहे हैं कि इसमें केवल और केवल डिप्लोमा का रिजल्ट आना चाहिए। उसके लिए स्क्रीनिंग करा सकते हैं, वो डॉक्यूमेंट्स दोबारा से अपलोड करा सकते हैं, वो स-, भर्ती बोर्ड के पास सारे चांसेस खुले हुए हैं, किस प्रकार कराएंगे वो उनकी समस्या है, वो उसको करा सकते हैं अगर चाहेंगे तो। हम लोग सिर्फ ये चाहते हैं कि इसमें केवल और केवल डिप्लोमा का रिजल्ट आए, ताकि जो ये धमकियां दी जा रही हैं खुले मंच से, कई सारे लोग अलग अलग चैनल के माध्यम से या जो बीटेक वालों का व्हाट्सएप ग्रुप है उस पर या जो टेलीग्राम ग्रुप है उस पर चीज़ें बोली जा रही हैं कि हम धमकी, हम भर्ती को फंसा देंगे या रद्द करा देंगे। हम इन सब चीज़ों के पचड़े में नहीं पड़ना चाहते हैं। मेरे अधिकारों का हनन हुआ था, मेरा राइट है इस भर्ती पर। मैंने शुरुआत में ही कहा था, अगर भर्ती बोर्ड नियमावली और विज्ञापन में, नियमावली में नहीं भी लिखता, विज्ञापन में इस बात का जिक्र किया होता कि इसमें बीटेक एलिजिबल होगा, मुझे कोई आपत्ति नहीं थी और मेरे साथ मेरे किसी भी डिप्लोमा वाले भाई को इस बात पे कोई आपत्ति नहीं होती। लेकिन अब अगर नहीं दिया गया है, अब अगर नहीं दिया गया है, आप लोग कहते हैं कि आपके साथ गलत हुआ है, कि आपको नहीं लगता, मैं भी कह रहा हूँ गलत हुआ है, लेकिन आपके साथ जो गलत हुआ है उसकी गलती का जिम्मेदार भर्ती बोर्ड है। और किसी की भी गलती, चाहे भर्ती बोर्ड की हो चाहे आपकी हो, उसका खामियाजा डिप्लोमा क्यों भुगते? आप ये बताइए, क्या हम लोगों की लड़ाई गलत है? आपके कई सारे जो एडमिन पैनल है वो सब मानते हैं कि लड़ाई गलत नहीं है, हम लोगों की लड़ाई सही है। तो जब मेरी लड़ाई सही है तो मैं गलत कैसे हो गया? और दूसरी बात, मेरा जो पक्ष है वो इसी बात को लेके था, इसीलिए हम लोग कोर्ट गए। अगर भर्ती बोर्ड नियमावली या विज्ञापन में कहीं भी इस बात का जिक्र कर देता कि इसमें बीटेक एलिजिबल होगा, तो हम लोग कहीं से भी इसमें नहीं आ रहे होते, केवल बीटेक होता तो फॉर्म ही नहीं डालते। हकीकत है इस बात को, आप माने या ना माने वो आपकी मर्जी है। तो इसलिए मैं अभी भी यही चाहता हूँ आप लोगों से, मैं अपनी अपोजिट टीम से भी उम्मीद करूँगा, दूसरी टीम से भी, कि आप लोग भी सुप्रीम कोर्ट तक लेके ना जाएं मामले को, और ताकि क्यों फंसाएंगे इस भर्ती को, सीधा सीधा आप इसके लिए विलेन होंगे। क्यों ऐसी भूमिका आप उत्पन्न करना चाह रहे हैं कि जो हमारे असिस्टेंट वाले भाई वो भी मतलब इसको बोले के परेशान हो जाएं। हम सब लोग मिलकर जो भी चीज़ें चल रही हैं उच्च न्यायालय में उस पर भरोसा करते हैं और सब लोग मिलकर रिजल्ट के लिए आह्वान करते हैं, एक वीडियो बनाते हैं रिजल्ट के लिए। दूसरा जो मेन समस्या है असिस्टेंट वाले भाइयों की, कई सारे बच्चे जिन्होंने असिस्टेंट और हेड दोनों का फॉर्म भरा हुआ है और वो लोग जो है यदि असिस्टेंट और हेड दोनों में अच्छे नंबर हैं तो जाहिर सी बात है वो हेड ऑपरेटर की जॉब ज्वाइन करेंगे और असिस्टेंट वाली पोस्ट खाली रह जाएगी। और जो ज्वाइनिंग की प्रक्रिया जो है वो मेडिकल के बाद आती है और मेडिकल के बाद सेकेंड लिस्ट नहीं आती है। इस बात को हमें भर्ती बोर्ड तक पहुंचाना है उनके संज्ञान में, और मैं चाहता हूं कि सब लोग मिल के पहल करें। आप लोग सोच रहे होंगे आज ये कैसा हृदय परिवर्तन हो गया, उसके पीछे के कई सारे रीज़न हैं। कई सारे बीटेक पैनल के लोग मुझसे बात करते रहते हैं। कल भी जो आपके मुख्य अतिथि हैं आलोक रंजन, उनसे मेरी बातचीत हुई। उन्होंने इस बात के लिए, मैं, मैं भी पहले कन्वेंशनल नहीं था, मुझे लग रहा था कि नहीं, बाद में जब उन्होंने बोला तो मैं भी एग्री हुआ उनकी बात से, लेकिन मैं उनसे भी इस बात के लिए रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो लोग सुप्रीम कोर्ट की तरफ रुख ना करें। जो भी चीज़ें हैं हम लोग उच्चतम न्यायालय तक गए हुए हैं, यहीं से जो भी उच्च न्यायालय तक गए हुए हैं, जो भी यहाँ से निकल के आएगा हम लोग उसी पे, हमें भी पूरा भरोसा है, संविधान को मानने वाला व्यक्ति हूँ, एक एक चीज़ पे भरोसा है। या तो आप ये कहिए कि आपको उच्च न्यायालय और भर्ती बोर्ड पे भरोसा नहीं रह गया इसलिए आप उच्चतम न्यायालय जा रहे हैं, सर्वोच्च न्यायालय जा रहे हैं, तो मुझे कोई तकलीफ नहीं होगी। अगर आप भी भारतीय संविधान को मानने वाले व्यक्ति हैं, भारतीय संविधान पे भरोसा करने वाले व्यक्ति हैं, तो आपको उच्च न्यायालय पे भरोसा होना चाहिए और जो भर्ती बोर्ड है उस पर भी भरोसा होना चाहिए। जैसे हम लोगों को भरोसा था, वो हमारे साथ थे तब भी हम उनके पास मिलने जा रहे थे, हमारे साथ नहीं थे हम तब भी लगातार मीटअप कर रहे थे और प्रयास कर रहे थे चीज़ें। तो आप अपने स्तर से आप लोग जो धरना प्रदर्शन शुरू कर रहे हैं 6 जून को, वो आपका राइट है, आप कर सकते हैं। लेकिन उच्च न्यायालय, जो उच्चतम न्यायालय आप लोग जाने वाले हैं, सुप्रीम कोर्ट, मैं तो यही उम्मीद करता हूँ आप लोगों से कि आप लोग भी जो मानवता है, मानवता धर्म निभाएंगे और उच्चतम न्यायालय की तरफ रुख नहीं करेंगे, क्योंकि <clears throat> आप, आपका स्टैंड भले ही कुछ भी हो, आप उच्चतम न्यायालय जाएं, आप इंटरनेशनल कोर्ट लेके जाएं उसको, लेकिन हम लोगों की इतनी औकात नहीं है, इतना हमारे बस में नहीं है कि यहाँ से आगे इसको कंटिन्यू कर पाऊँ।
हम लोग के लिए यही दो केस जो फाइनल हो जाएं जिसमें हम इम्प्लीड हुए हैं वो, और जो हमारा केस चल रहा है, यही एक बड़ी बात होगी। इसके आगे हम लोगों के पास फाइनल सपोर्ट नहीं है, हम लोग इसके आगे नहीं बढ़ पाएंगे। मैं आपको स्पष्ट कह रहा हूँ, झूठ बोलने वाले व्यक्तियों में नहीं हूँ। मैं आपको झूठा दिलासा दिला के रखूँ कि नहीं, वो चीज़ें संभव नहीं है। क्योंकि मेरी टीम से कल डिस्कस हुआ, काफ़ी बातचीत होने के बाद ही मैं किसी तर्क पे पहुँचा हूँ और ये चीज़ें उसके बाद आपके सामने पब्लिकली बोल रहा हूँ। अब आप लोग को तय करना है, डिप्लोमा वाले भाइयों को तय करना है कि क्या जो हमारा जो रजिस्ट्री अभियान चल रहा है, आप कितना इसको सफल बना सकते हैं। क्या दस हज़ार रजिस्ट्री आप लोग कर सकते हैं? अगर आप लोग कर सकते हैं तो यकीन मानिए हम लोग जीत भी सकते हैं। और अगर नहीं होगा, चीज़ें सुप्रीम कोर्ट जाएंगी, फंसेंगी, तो फिर मुश्किल हो जाएगा सर्वाइव करना हम लोगों के लिए। सबको अपना अपना परिवार देखना होगा, अपनी अपनी चीज़ें देखनी होगी। मैं बहुत दिन से कह रहा हूँ कि लड़ाई बहुत लंबी नहीं लड़ सकते हम लोग, तो वही समय आ गया है। इसलिए मैं चाहता हूँ, अगर मुझे इसके लिए मिलना पड़ेगा, हमारे मिश्रा जी मिलना चाह रहे थे मुझसे, तो मैं इंडिविजुअल तौर पर उनसे मिलूँगा। और मैं चाहता हूँ ये लड़ाई बहुत जल्द ख़त्म हो जाए, जिनका भी सिलेक्शन हो डिप्लोमा वाले भाइयों का, वो रिजल्ट आ जाए और उनका सिलेक्शन हो जाए। मैं उनके सिलेक्शन के लिए प्रयासरत था, प्रयासरत हूँ और प्रयासरत रहूँगा। मेरा अंतिम समय तक यही प्रयास होगा कि किसी भी कीमत पे डिप्लोमा का सिलेक्शन होना चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट जाने की मेरी औकात नहीं है, उधर जाने की मेरी हिम्मत नहीं है और दूर भी है हमारे यहाँ से, वहाँ तक मैं नहीं पहुँच सकता हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो इन चीज़ों को लेके आप भी विचार करिएगा और मैं भी विचार करने को तैयार हूँ। बीटेक वाले लोगों से मैं कह रहा हूँ कि कोर्ट आप उच्च न्यायालय में आपने किया हुआ है, मैंने किया, यहाँ तक हम लोग लड़ सकते हैं, आगे आप लड़ सकते हैं, मैं नहीं जा रहा हूँ और ना ही मैं लड़ूंगा। मेरे जो भाई हैं, हम लोग फिजिकल प्रोटेस्ट जरूरत पड़ेगी तो करेंगे। रजिस्ट्री वाला अभियान करिए, मैं असिस्टेंट वाले भाइयों से भी आह्वान कर रहा हूँ, मैं आपके साथ खड़ा हूँ, खड़ा रहूँगा और लास्ट तक खड़ा रहूँगा। परिणाम जो भी आए, हार जीती लगी रहती है, ये जीवन का पार्ट होते हैं और चीज़ों कभी बदलेंगी, कभी दिन अच्छा नहीं होगा तो कभी दिन बहुत बुरा होगा तो बहुत बुरी जाएंगी चीज़ें, तो बहुत चलता रहता है, ये पार्ट का लाइफ का हिस्सा है। तो इस बात को लेके एकदम कतई टेंशन नहीं लेना है, आप सब रनिंग करते रहिए, जो भी हमारे असिस्टेंट वाले हैं वो हैं। और ऐसी उम्मीद करी जा रही है कि जून में इसका रिजल्ट आ जाएगा और जून में ही इसकी रनिंग भी हो जाएगी। तो मेरे दोस्त, इसीलिए मैं लाइव आया हुआ था, मैंने आपको चीज़ें स्पष्ट कर दी, क्लियर आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी आपके मन में अगर कोई भ्रम है, किसी बात को लेकर कोई शंका है, तो आप मेरे number nine eight one zero four five five seven six one पर मुझे कॉल या मैसेज कर सकते हैं। यदि मैं दो बार में कॉल नहीं उठा रहा हूँ तो आप मुझे मैसेज डाल दीजिए, मैं आपके मैसेज का रिप्लाई कर दूँगा। और जो हमारा टेलीग्राम पर ग्रुप है, जिसका लिंक इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो सकते हैं। उसके अलावा जो है आप लोग मेरे साथ जुड़ भी सकते हैं। हमें आपकी बहुत आवश्यकता है, आप सबके सहयोग की और आपकी बहुत आवश्यकता है।
तो प्लीज़ मेरे दोस्त, मैं यही कहना आया था। आज की जो चीज़ें थी मैंने आपको ईमानदारी से बता दी, और यदि आपके मन में कोई प्रश्न उठ रहा है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं और चीज़ों पे काम कर सकते हैं। ठीक है मेरे दोस्त, जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे कम से कम 5 दोस्त तक शेयर करें। यदि वास्तव में आप डिप्लोमा वाले होंगे तो इसे शेयर करेंगे। हर उस व्यक्ति तक ये जानकारी पहुंचनी चाहिए जो सच है। सच्चाई हमेशा सबके सामने रहनी चाहिए। मैं जो शुरुआत से था, सच के साथ था, सच के साथ हूँ और सच के साथ रहूँगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। जो चीज़ें मैं खुल के बोलने वालों में हूँ और खुल के बोलूँगा भी। जो भर्ती बोर्ड का फैसला था, मैंने 7 मार्च के बाद बोली थी कि वो बीटेक वालों की तरफ है, वो बात खुल के निकल के सामने आई, अब आपके साथ है। तो जो भी प्रयास हो सकते हैं हम लोगों की तरफ से उनको कर रहे हैं। आगे के जाने की हम लोगों की औकात नहीं है, हैसियत नहीं है, वो जो भी होगा हम लोग यहीं से सॉर्ट आउट करने का प्रयास करेंगे। ठीक है मेरे दोस्त, आज के लिए इतना ही। Thank you.